नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस gharelu khabar चैनल में। दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में बताऊंगी कि अगर आप भी नवरात्रि के नौ दिनों का व्रत रख रहे हैं तो खान पान का ध्यान कैसे रहे रखें, कौन-कौन सी चीज़ें व्रत के दौरान खाएं और खाने से पहले किन बातों का ध्यान रखें, वो विस्तार से मैं बताऊंगी। आप मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक सुनेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। तो चलिए जानते हैं कि व्रत के दौरान हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नवरात्रि का व्रत तो सब लोग रख लेते हैं, लेकिन खाने पीने के जो शौकीन लोग होते हैं उनको व्रत रखने में थोड़ी परेशानी होती है। कुछ लोग निर्णय नहीं कर पाते कि आखिर व्रत में क्या चीज़ें खाई जा सकती है या फिर क्या नहीं खानी चाहिए। व्रत के दौरान ज़्यादा देर तक भूखे न रहें, पानी का सेवन ज़रूर करते रहें, तेल की चीज़ों से दूर रहें, हो सके तो फ्राइड चीज़ें ना ही खाएं, सात्विक भोजन खाएं, शाकाहारी भोजन ही ग्रहण करें। अगर पहले से तबीयत आपकी बिगड़ी हुई हो तो व्रत रखने का मन में मन से हटा दें। खाली पेट गैस बनती है, ऐसे में अगर आप प्रेग्नेंट हो तो भूल कर भी व्रत नहीं रखें। खाली पेट चाय पीने से पेट में जलन, दर्द और अल्सर होने की संभावना हो सकती है, इसलिए पूजा करने के बाद जूस या नारियल पानी ले लें। पूजा करके उठे तो तुरंत खाली पेट में हमें चाय नहीं लेना चाहिए। खाली पेट शकरकंद, केला, दूध का सेवन न करें। खाली पेट शकरकंद खाने से जलन और डाइजेशन सिस्टम खराब हो जाता है। इसी तरह केले में थायमीन, रिबोफ्लेविन, नियासिन और फॉलिक एसिड होता है, तो खाली पेट केले खाने से हमारे शरीर में कैल्शियम और मैग्नीशियम का संतुलन खराब हो सकता है। इसके अलावा खाली पेट दूध पीने से कफ, डाइजेस्टिव सिस्टम खराब और पेट के मसल्स कमज़ोर होते हैं। तो ये मैंने बताया आपको कि किन-किन बातों का नवरात्रि के व्रत के दौरान किन-किन बातों का ध्यान रखें ताकि आपका स्वास्थ्य बिगड़े नहीं। अब क्या खाना चाहिए नवरात्रि व्रत के दौरान, तो फलाहार में आप कई तरह के फल खा सकते हैं। पानी वाले फल हेल्दी होते हैं, तो पानी वाले हेल्दी फल ज़्यादा से ज़्यादा आप सेवन करें ताकि बॉडी में पानी की कमी ना रहे। कुट्टू का आटा व्रत में फ़ायदेमंद होता है, इससे भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। तो कुट्टू के आटे की पूरी के बजाय आप कुट्टू के आटे की रोटी बनाकर खाएं तो वो आपके लिए ज़्यादा हेल्दी होगा। व्रत में केवल सेंधा नमक खाएं। यह ब्लड प्रेशर को भी बढ़ाता नहीं है बल्कि उसे कम करता है। साबूदाने की खिचड़ी में आलू और मूंगफली डालकर खाएंगे तो ये ज़्यादा देर तक आपको भूख लगने से बचाएगा।
सामक के चावल की खिचड़ी खा सकते हैं, ये बहुत हेल्दी होता है और डाइजेशन में इजीली डाइजेस्ट हो जाता है। आलू के चिप्स, अगर आप शाम की चाय ले रहे हैं तो आलू के चिप्स बिना नमक वाले आप खा सकते हैं। दही, आलू या अरबी भी आप खा सकते हैं। आलू पनीर के कोफ्ते बना के आप खा सकते हैं। अलग से बनाई हुई कढ़ी जो कि सेंधा नमक की बनी हो और छिल्ला भी आप सेंधा नमक डाल के या बिना नमक के छिल्ले भी आप खा सकते हैं। कुट्टू के आटे की भी छिल्ला आप बना सकते हैं, उसमें वो गाजर ये सब डाल के। कुट्टू के आटे की रोटी बना के उसके साथ कद्दू की सब्जी, जीरा आलू या दही भी आप खा सकते हैं। ये सब खाना नवरात्रि में अच्छा रहता है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि मैंने जो बोला कि इस वीडियो में बताऊंगी कि नवरात्रि के व्रत के दौरान क्या खाएं, किन बातों का ध्यान रखें, तो आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank.